18 फरवरी के दिन एक बहुत ही पावन पर्व है जिसे हम mahashivratri के नाम से जानते हैं। ऐसा माना जाता है कि शिवरात्रि के दिन व्रत रखने से अश्वमेध यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है। मैं आपको बड़े शॉर्ट में बताऊंगा कि इस दिन क्या क्या करना चाहिए। इस दिन आप नहाने के पानी में अपने थोड़े से काले तिल मिला लीजिए और उससे आपको स्नान करना चाहिए। और अगर आप और ज़्यादा बेनिफिट लेना चाहते हैं इस दिन का तो व्रत ज़रूर रखिए पूरा दिन। और रात में निशीत काल में, वैसे तो कई प्रहर की पूजा होती है, लेकिन इस दिन जो निशीत काल की पूजा होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आपको अपने नियरेस्ट मंदिर से सारे टाइमिंग्स वगैरह वो सब पता चल जाएंगे, इसलिए मैं इस वीडियो में आपको सारी डिटेल्स नहीं दूंगा। मैं सिर्फ बेनिफिट्स के ऊपर फोकस करूंगा और आपको क्या करना चाहिए, मेन मेन चीज़ें इस दिन, वो मैं आपको बताऊं। आपको व्रत ज़रूर रखना चाहिए, रात में शिव जी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए और पूजन के समय आपको शिव कथा, शिव सहस्त्रनाम और शिव स्तोत्र आदि का पाठ ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा इस दिन आप रुद्राभिषेक भी कर सकते हैं, उसका एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। आपको व्रत जो है अगले दिन यानी कि 19 तारीख को सुबह 7 बजे के बाद किसी भी टाइम आप व्रत ब्रेक कर सकते हैं। उससे पहले आप ज़रूरतमंदों को या गरीबों को खाना खिलाकर उनको अपनी सामर्थ्य के हिसाब से आप उनको दान कर सकते हैं कुछ भी, और उसके बाद अपना फास्ट ब्रेक कर सकते हैं। इसका बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलता है। आपकी लाइफ की बहुत सारी प्रॉब्लम्स ठीक होती हैं शिवरात्रि का व्रत रखने से। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आप कर सकते हैं, रुद्राक्ष, जो कि शिव जी की चीज़ मानी जाती है। रुद्राक्ष को धारण करने के लिए दिन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ही ज़्यादा ऑस्पिशियस है। आप रुद्राक्ष पहले से खरीद सकते हैं अगर आपके पास नहीं है, और इस दिन धारण कर सकते हैं। मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसका नाम है रुद्राक्ष बायर्स गाइड। उस वीडियो को देख के आप ये समझ सकते हैं कि आपको अच्छी क्वालिटी के नेपाली रुद्राक्ष किस तरीके से खरीदने चाहिए। उसी का मैं आई बटन में भी लिंक दे रहा हूँ और इस वीडियो के एंड में भी उसी का एक कार्ड है जिसको आप क्लिक करके उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं। अगर आपके पास रुद्राक्ष पहले से आप पहन रहे हैं तो इस दिन उन रुद्राक्षों को उतार कर फिर दोबारा से उनको अभिमंत्रित करके पहन लीजिए। बहुत इजी सा प्रोसीजर होगा। आप मंदिर जाइए, शिवलिंग के पास कहीं पर भी बैठ जाइए, राइट हैंड में रुद्राक्षों को लेके ओम नमः शिवाय का जप कीजिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, और शिव जी को मन ही मन प्रार्थना करते रहिए कि आपकी याद में मैं ये रुद्राक्ष पहनूंगा, इनसे मुझे पूरा अच्छा फल प्राप्त। उसके बाद आप रुद्राक्षों को एक बार शिवलिंग से टच करवा लीजिए। mahashivratri के दिन माना जाता है कि शिव जी स्वयं सारे संसार में जितने भी शिवलिंग हैं उनमें स्वयं विद्यमान रहते हैं। इस वजह से इस दिन का खास महत्व है। इस दिन जो शिव पूजा होती है उसका खास महत्व होता है, तो इसलिए आप रुद्राक्ष ज़रूर पहनिए इस दिन। एक तो mahashivratri बहुत इंपॉर्टेंट होती है रुद्राक्ष के पर्सपेक्टिव में, और दूसरा सावन का महीना बहुत इंपॉर्टेंट होता है रुद्राक्षों के पर्सपेक्टिव में। तो इतनी ही चीज़ें आप कर सकते हैं। आपके लिए mahashivratri बहुत बहुत मंगलमय हो, मेरी भगवान शिव से यही प्रार्थना है। ओम नमः शिवाय।